आज इस वीडियो में आप जानेंगे कि भारत के किस राज्य में कितनी राज्यसभा सीटें हैं। तो उत्तर प्रदेश में 31 राज्यसभा सीटें हैं। बिहार में 16 राज्यसभा सीटें हैं। छत्तीसगढ़ में पाँच राज्यसभा सीटें हैं। राजस्थान में 10 राज्यसभा सीटें हैं। मध्य प्रदेश में 11 राज्यसभा सीटें हैं। झारखंड में छह राज्यसभा सीटें हैं। हरियाणा में पाँच राज्यसभा सीटें हैं। कर्नाटक में 12 राज्यसभा सीटें हैं। महाराष्ट्र में 19 राज्यसभा सीटें हैं। गुजरात में 11 राज्यसभा सीटें हैं। आंध्र प्रदेश में 11 राज्यसभा सीटें हैं। ओडिशा में 10 राज्यसभा सीटें हैं। तमिलनाडु में 18 राज्यसभा सीटें हैं। तेलंगाना में सात राज्यसभा सीटें हैं। पश्चिम बंगाल में 16 राज्यसभा सीटें हैं। हिमाचल प्रदेश में तीन राज्यसभा सीटें हैं। अरुणाचल प्रदेश में एक राज्यसभा सीटें हैं। असम में सात राज्यसभा सीटें हैं। पंजाब में सात राज्यसभा सीटें हैं। उत्तराखंड में तीन राज्यसभा सीटें हैं। केरल में नौ राज्यसभा सीटें हैं। मणिपुर में एक राज्यसभा सीटें हैं। मिजोरम में एक राज्यसभा सीटें हैं। मेघालय में एक राज्यसभा सीटें हैं। नागालैंड में एक राज्यसभा सीटें हैं। त्रिपुरा में एक राज्यसभा सीटें हैं। सिक्किम में एक राज्यसभा सीटें हैं। गोवा में एक राज्यसभा सीटें हैं। जम्मू एंड कश्मीर में चार राज्यसभा सीटें हैं। दिल्ली में तीन राज्यसभा सीटें हैं। राज्यसभा के सदस्यों का चयन जनता द्वारा सीधे नहीं किया जाता है, बल्कि उस राज्य में विधानसभा सीटों से जीत हासिल करने वाले एमएलए यानी विधायक अपने राज्य के राज्यसभा सदस्यों का चुनाव करते हैं। या यूँ कहें कि विधायकों के समर्थन से ही राज्यसभा सदस्य चुने जाते हैं। जिस पार्टी के जितने ज़्यादा राज्यसभा सदस्य रहेंगे, उतना ही आसानी होगा उस पार्टी को कोई कानून या बिल पास करने में। राज्यसभा के सदस्यों की सैलरी लगभग एक लाख रुपए प्रति महीने होती है। राज्यसभा के सदस्यों का मुख्य कार्य लोकसभा द्वारा पास किए गए प्रस्तावों को चेक करना और उसमें हुई कमियों को पूरा करके उसे लागू करना होता है। क्या आप जानते हैं कि किस राज्य में कितनी लोकसभा और विधानसभा सीटें हैं? इसको जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाकर आप देख सकते हैं, या फिर आपके मोबाइल स्क्रीन पर वीडियो देख रही होगी, उस पर भी क्लिक करके आप लोकसभा और विधानसभा सीटों को देख सकते हैं कि किस राज्य में कितनी लोकसभा और कितनी विधानसभा सीटें हैं।